Hey guys, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे YouTube channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और स्टार्ट करते हैं एक और अमेजिंग session जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि लास्ट क्लास में कि हम लोग नेक्स्ट क्लास में नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है boat and stream. तो बच्चे ये session हम सभी का इन एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। If you guys are targeting CAT, XAT, IIFT, SNAP, NMAT, TISS, CMAT, CET, IPMAT, CLAT, campus placement exam and किसी भी एप्टीट्यूड एग्जाम को अगर आप लोग टारगेट कर रहे हो तो आप लोगों के लिए session बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। This is our official Telegram channel. ये हमारा ऑफिशियल Telegram Channel है जिसका नाम है mba pathshala. आप लोग इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि सारे के सारे अपडेट्स, पीडीएफ वगैरह आप लोगों को यहीं पर मिलने वाली है। टेलीग्राम का लिंक आप लोगों को कमेंट सेक्शन में भी पिंड मिल जाएगा और सेकंड थिंग इज इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने time speed distance के इससे पहले वाले सेशंस नहीं देखे हैं तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग इससे पहले वाले सारे के सारे सेशंस देख लें ताकि आपको चीजें बड़ी अच्छी तरह से क्लियर हो। ठीक है, तो boat and stream आप लोगों को एक पिक्चर दिखाई दे रही होगी अपनी स्क्रीन पर, इसके थ्रू मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगा बच्चे। ठीक है, अगर आप लोग देख पा रहे हो ये एक बोट है। ठीक है, बोट में क्या है, पानी का फ्लो तो इधर है, flow of the stream. Stream क्या होता है, जो पानी होता है, आप लोगों ने देखा होगा रिवर वगैरह में। ठीक है, हाँ, तो जो स्ट्रीम का फ्लो होता है वो एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में होता है। ठीक है, तो अगर स्ट्रीम का फ्लो, उसको हम बहाव को क्या बोलते हैं, स्ट्रीम बोलते हैं। अगर स्ट्रीम का फ्लो इधर है और बोट उधर जा रही है तो इस वाले केस को हम लोग क्या बोलते हैं, अप स्ट्रीम बोलते हैं। अगर फ्लो ऑफ द स्ट्रीम इधर है और बोट भी इधर आ रही है तो हम लोग इसको कौन सा केस बोलते हैं, डाउन स्ट्रीम केस बोलते हैं। सिंपल सी लैंग्वेज में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो मैं इसको क्लास में ऐसे भी बना के ड्रॉ करवाता हूं। ठीक है, अगर बोट भी उसी डायरेक्शन में जा रही है और स्ट्रीम भी उसी डायरेक्शन में जा रही है, यानी कि पानी का फ्लो भी अगर इधर ही जा रहा है और बोट भी अगर इधर ही ट्रेवल कर रही है, तो ये केस हमारा बोला जाता है डाउन स्ट्रीम। अगर दोनों चीजें एक ही डायरेक्शन में फ्लो कर रही है तो वो कौन सा केस बोला जाता है, डाउन स्ट्रीम। अगर स्ट्रीम का फ्लो और बोट का मूविंग डायरेक्शन अपोजिट है, जैसे कि इस वाले केस में बोट किधर जा रही है, इसकी तरफ जा रही है, स्ट्रीम इधर जा रही है, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, बोट इधर स्ट्रीम इधर, देख रहे हो, बोट इधर स्ट्रीम इधर, तो इस वाले केस को हम लोग क्या बोलते हैं, अप स्ट्रीम बोलते हैं। इस वाले केस को हम लोग क्या बोलते हैं, अप स्ट्रीम बोलते हैं। तो डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम वाली चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। पहले तो आपको यह क्लियर होना चाहिए कि डाउन स्ट्रीम क्या होता है और अप स्ट्रीम क्या होता है। जब पानी और बोट दोनों एक डायरेक्शन में जाएं वो डाउन स्ट्रीम है, और जब अपोजिट डायरेक्शन में जाएं वो हमारा क्या है, अप स्ट्रीम है। ठीक है, कुछ टर्म्स भी हमारे पास होते हैं, अगर मैं आप लोगों को बताऊं, जैसे मैं इस वाले सिनेरियो में लेता हूं। ठीक है, जो बोट है, मान लो स्पीड ऑफ बोट, ठीक है, जो बोट का स्पीड है, ये ध्यान रखना, हमेशा मैं इसी को मान के चलूंगा, स्पीड ऑफ बोट Speed of boat, speed of boat को मैंने कितना मान लिया, x मान लिया, किलोमीटर पर आवर, ठीक है। और वहीं मैंने स्पीड ऑफ स्ट्रीम को भी कुछ मान लिया, वहां पर मैंने स्पीड ऑफ स्ट्रीम को भी कुछ मान लिया। स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितना है, y किलोमीटर पर आवर। बात समझ में आ गई। बोट का स्पीड कितना है, x किलोमीटर पर आवर है, स्ट्रीम का स्पीड कितना है, y किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो यहां पे हमारे पास एक डाउन स्ट्रीम स्पीड बनता है, क्या होता है मैं आप लोगों को बता देता हूं। एक हमारे पास होता है down stream speed, down stream speed, down stream speed होता है बच्चे x plus y kilometre per hour, ठीक है। और एक हमारे पास टर्म होता है अप स्ट्रीम स्पीड का, एक होती है up stream speed. Up stream speed कितनी होती है बच्चे? यूजुअली ये माना जाता है बाय डिफॉल्ट कि बोट का स्पीड पानी की स्पीड से ज्यादा होता है, मतलब बाय डिफॉल्ट माना जाता है ऐसा, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम केसेस में ऐसा ही होता है कि बोट का जो स्पीड होता है वो स्ट्रीम की स्पीड से ज्यादा होता है। तो इस अप स्ट्रीम स्पीड क्या होती है बच्चे? X minus y kilometre per hour, this is x minus y kilometre per hour. बात समझ में आ गई? तो आप लोगों को डाउन स्ट्रीम स्पीड भी समझ में आ गया कितना होता है, और आप लोगों को अप स्ट्रीम भी समझ में आ गया होगा कितना होता है। डाउन स्ट्रीम स्पीड और up stream speed. Down stream speed जब हम लोग निकालते हैं तो हम लोग दोनों को क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं, स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ स्ट्रीम को। जब हम लोग अप स्ट्रीम स्पीड निकालते हैं, जब हम लोग अप स्ट्रीम स्पीड निकालते हैं तब हम लोग क्या कर देते हैं, इसको माइनस कर देते हैं। स्पीड ऑफ बोट में से स्पीड ऑफ स्ट्रीम को क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। Getting my point? तो ये सारे के सारे टर्म्स आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। यहां पर मैंने अपनी कैलकुलेशन में स्पीड ऑफ बोट को कितना माना है, एक्स माना है, और स्पीड ऑफ स्ट्रीम को कितना माना है, वाई माना है। स्पीड ऑफ बोट कितना है, एक्स है, और स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितना है, वाई है। तो down stream speed is x plus y, up stream speed is x minus y. इन सारी चीजों को लिख लेना प्रॉपर नोट्स बनाते टाइम, क्योंकि जो डाउन बोट एंड स्ट्रीम का कॉन्सेप्ट है ना, वही एज इट इज हमारा एस्केलेटर का कॉन्सेप्ट है, वही सेम हमारा किसका कॉन्सेप्ट है, एस्केलेटर का कॉन्सेप्ट है। क्योंकि एस्केलेटर में भी मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल डिट्टो सेम चीज हो रही होती है, ठीक है। उसका काम हम लोग तब करेंगे वो, ठीक है। अभी इसको आगे बढ़ते हैं जरा, ठीक है। चलो एक बात और ध्यान रखना, ठीक है, ध्यान रखना, देखो जरा, अगर आप लोग, आपको पता है ना up stream speed, up stream speed कितना होता है, देखो ध्यान से देखना, up stream speed, up stream speed को मैं अब शॉर्ट में यूएस बोलूंगा, ठीक है। Similarly down stream, similarly down stream speed को Similarly down stream speed को मैं क्या बोलूंगा, डीएस बोलूंगा, ठीक है। चलो बात समझ में आ गई, यस। तो अप स्ट्रीम स्पीड सभी को पता है कितना होता है, speed of boat x, speed of stream minus x minus y kilometre per hour. वही डाउन स्ट्रीम स्पीड को क्या कितना बोला जाता है, x plus y kilometre per hour, यही बोला जाता है ना, यस। ये बात आपको क्लियरली समझ में आ गई होंगी। चलो थोड़ा सा ध्यान से देखने की कोशिश करो जरा, ठीक है। अगर मैं up stream speed plus down stream speed को ऐड कर देता हूं और उसका हाफ से मल्टीप्लाई कर देता हूं, उसका हाफ से मल्टीप्लाई कर देता हूं, ठीक है। अगर मैं इन दोनों को ऐड कर देता हूं और हाफ से मल्टीप्लाई कर देता हूं, सो दिस इज नथिंग, हमारे पास पता क्या आ जाएगा, स्पीड ऑफ बोट आ जाएगा, स्पीड ऑफ बोट आ जाएगा। आप लोग करके देख लेना, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाफ अप स्ट्रीम स्पीड कितना है हमारे पास जरा बताना, x माइनस वाई, ये अप स्ट्रीम स्पीड है। डाउन स्ट्रीम कितना है, x plus y, plus y से minus y cancel, x plus x two x, two x से टू घटा कितना आ जाएगा हमारे पास, x आ जाएगा। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीड ऑफ बोट बोलते हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं half down stream speed minus up stream speed कर दूंगा, half down stream speed minus up stream speed कर दूंगा, तो ये मेरे पास क्या आएगा, half down stream speed minus up stream speed अगर मैं कर दूंगा तो ये मेरे पास कितना आएगा, स्पीड ऑफ स्ट्रीम आएगा। मतलब आप इन चीजों को भी याद रख लोगे तो आई थिंक आपकी कैलकुलेशन में ये थोड़ा हेल्पफुल हो जाएगा, ठीक है। तो आप चेक भी करके देख लो, हाफ डाउन स्ट्रीम स्पीड कितना होता है, x plus y, up stream speed कितना होता है, x माइनस वाई, माइनस कर दो इसमें से, ठीक है। अब देखो प्लस का x है, यहां पर माइनस एक्स है, प्लस का y माइनस माइनस प्लस का y, तो प्लस का टू वाई हो जाएगा। टू से टू काट दोगे तो कितना आएगा आपके पास, y आएगा। और y क्या होता है बच्चे, स्पीड ऑफ स्ट्रीम होता है। Y क्या होता है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम होता है, हाँ या ना? क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ गई क्या, जरा मुझे बताओ, is it clear to everyone guys? ठीक है, तो हम लोगों को ये तो याद रखना ही, मतलब ये सारी चीजें अपने को पता होनी चाहिए। Speed of boat x, speed of stream y, down stream speed x plus y, up stream speed x minus y. अगर क्वेश्चन में डाउन स्ट्रीम स्पीड और अप स्ट्रीम स्पीड गिवन है तो आप वहां से सीधा स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ स्ट्रीम निकाल सकते हो। मतलब चीजों को समझो, अगर स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ स्ट्रीम पता है तो डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या होती है, x plus y, x minus y. तो down stream speed is x plus y, up stream speed is x minus y. अगर मुझे अप स्ट्रीम स्पीड पता है और डाउन स्ट्रीम स्पीड पता है तो वहां से मैं फिर speed of boat and speed of stream निकाल सकता हूं। अगर मुझे अप स्ट्रीम स्पीड पता है और अप डाउन स्ट्रीम स्पीड पता है, उन दोनों को ऐड करो और टू से वन बाय टू से उसको मल्टीप्लाई कर दो, तो सॉल्व करके क्या आ जाएगा, स्पीड ऑफ बोट आ जाएगा। और वहीं पर अगर मैं डाउन स्ट्रीम स्पीड में से अप स्ट्रीम स्पीड को माइनस कर दूंगा और बाहर हाफ से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये हमारे पास क्या आएगा, स्पीड ऑफ स्ट्रीम आएगा, जिसको हम लोग यूजुअली वाई से डिनोट करते हैं।
तो मुझे लग रहा है आई थिंक यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। So let's try some questions on the concept of boat and stream, उससे और ज्यादा क्लैरिटी आ जाएगी, ठीक है। ये तो कॉन्सेप्ट था, ठीक है, कुछ क्वेश्चंस ट्राई करते हैं। तो this is our first question on the concept of boat and stream. Let's read out this question and try to solve this guys. A person can swim in water with a speed of 13 kilometer per hour in still water and the speed of the stream is 4 kilometer per hour. Question को समझने की कोशिश करो। A person can swim in water, person है, पर्सन हो या बोट हो, हमारे लिए तो एक ही एंटिटी है वो, ठीक है भाई। आदमी का काम भी क्या होता है, पानी में तैर रहा होता है, ठीक है। अच्छा, जो लोग स्विमिंग जानते हैं वो लोग शायद समझ पाएंगे। अगर पानी का फ्लो भी इधर है और वो भी उसी डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं तो हमारे लिए स्विम करना बड़ा आसान हो जाता है। बट जस्ट इमेजिन अगर पानी का फ्लो इधर है, पानी कैसे फ्लो कर रहा है, इधर फ्लो कर रहा है, तुम उस डायरेक्शन से इधर मूव करना चाहते हो तो तुम्हें बहुत डिफिकल्टी महसूस होती है स्विम करने में, तुमने देखा हो तो, ठीक है। जिन लोगों को स्विमिंग आती है, पानी उधर जा रहा है, तुम इधर आ रहे हो, तो, तो इसलिए वो कौन सा केस होता है, अप स्ट्रीम। अप स्ट्रीम में इसलिए हमारी स्पीड कम हो जाती है, डाउन स्ट्रीम में स्पीड हमारी ज्यादा रहती है। तो हमेशा ध्यान रखना, डाउन स्ट्रीम स्पीड हमेशा बड़ा होता है अप स्ट्रीम स्पीड से। डाउन स्ट्रीम स्पीड हमेशा बड़ा होता है अप स्ट्रीम स्पीड से, बात हमेशा ध्यान रखनी है अपन लोगों को। तो बोला जा रहा है person can swim in water with the speed of 13 kilometre per hour. Person है या बोट हमारे लिए तो बात एक ही है, हमें एक्स का वैल्यू कितना दिया हुआ है, थर्टीन, 13 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है। स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ मैन वो बात एक ही है इन स्टिल वाटर, रुके हुए पानी में उसकी स्पीड इतनी है। If the speed of the stream is 4 kilometre per hour, हमें वाई का वैल्यू कितना दिया हुआ है, 4 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है। What will be the time taken by the person to go 64 kilometre down stream? कहां जाना है उसको, डाउन स्ट्रीम जाना है। तो डाउन स्ट्रीम स्पीड कितना होता है, speed of boat plus speed of stream. So 13 plus 4 कितना हो जाएगा, 17 किलोमीटर पर आवर। उसका डाउन स्ट्रीम स्पीड आ गया 17 किलोमीटर पर आवर। हाँ यार, डाउन स्ट्रीम स्पीड कितना आ गया, 17 kilometre per hour. Getting my point? अगर down stream speed 17 kilometre per hour है बच्चे, तो हमसे पूछा था what will be the time taken by the person to go 68 kilometre down stream. अब यूनिवर्सल फॉर्मूला है, टाइम किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड के। डिस्टेंस 68 है और up stream down stream speed कितना है, 17 है। सो दिस इज नथिंग, हमारे पास कितना आएगा, 4 आवर्स हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर। बड़ा इजी क्वेश्चन था और आप लोगों को समझ में भी आया होगा। इजी क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए बड़े अच्छे होते हैं, क्वेश्चन तो बहुत अच्छे अच्छे बन जाते हैं इसमें, बट इजी क्वेश्चन से स्टार्टिंग करो, कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है, ठीक है। चलो let's this is our let's try the next question which is question number 45। In a in 1 hour, देखो क्लियरली गिवन है, in 1 hour, time clearly mentioned है, in 1 hour a boat goes 13 kilometre in the direction of the stream and 7 kilometre against the direction of the stream. What will be the speed of the boat in still water? तो बोट का स्पीड कितना होगा स्टिल वाटर में, ये मुझसे पूछा जा रहा है, ठीक है। चलो 13 kilometre per hour in the direction of the stream. जिस डायरेक्शन में पानी फ्लो कर रहा है उस डायरेक्शन में अगर बोट ट्रेवल करती है तो वो एक घंटे में 13 किलोमीटर ट्रेवल कर लेती है। तो ये 13 किलोमीटर एक्चुअल में है क्या? In the direction of the stream, this is our down stream speed. भाई क्लियरली मेंशन है ना, in one hour a boat goes 13 kilometre. वैसे यहां पर पर आवर नहीं आएगा, आपको पता है यहां पर, क्योंकि वो क्लियरली शुरू में उसने बोल दिया, ठीक है, या तो फिर क्वेश्चन स्टार्टिंग के यहीं से उसको हटा देना। In one hour a boat goes 13 kilometre in the direction of the stream and 7 kilometre against the direction of the stream, ठीक है। देखो मान लो ये हमारे पास पानी है, ठीक है, ये हमारे पास पानी है, एरो शो कर रहा है इसका मूविंग डायरेक्शन। ये बोट मान लो यहां पर है, ये बोट यहां से इधर जा रही है, तो ये एक घंटे में कितना ट्रेवल कर लेती है? 13 किलोमीटर। अगर ये उसी डायरेक्शन में मूव कर रही है जिस डायरेक्शन में पानी मूव कर रहा है। दूसरा सिनेरियो देखो, मान लो ये है, अब पानी का फ्लो तो इधर ही जा रहा है, ये हमारे पास एक बोट है, ये बोट अब मूव कर रही है इधर। ध्यान से देखना, ऊपर वाले केस में पानी का फ्लो इधर था और बोट का फ्लो इधर था, दोनों का फ्लो सेम डायरेक्शन में, तो बोट ने कितना ट्रेवल किया? 13 किलोमीटर। दूसरे वाले केस में पानी का फ्लो तो इधर ही है, बट बोट इधर फ्लो कर रही है, तो यहां पर इसने कितना ट्रेवल किया? यहां पर इसने कितना ट्रेवल किया? 7 किलोमीटर। ये बात समझ में आ गई आप लोगों को, एक घंटे में क्लियरली मेंशन था इन 1 आवर। तो मुझे बताओ, जिस डायरेक्शन में पानी फ्लो कर रहा है और अगर उसी डायरेक्शन में बोट फ्लो कर रही है तो एक घंटे में कितना ट्रेवल होता है? 13 किलोमीटर। तो ये एक तरह से डाउन स्ट्रीम स्पीड ही तो हो गया ना, 13 kilometre in 1 hour, in 1 hour starting में मेंशन्ड है। सो यहां पर हमारा जो डाउन स्ट्रीम स्पीड है ना, यहां से जो हमारा डाउन स्ट्रीम स्पीड है वो कितना है? 13 किलोमीटर पर आवर आया, आया ना। यहां से हमारा जो डाउन स्ट्रीम स्पीड आया वो कितना है? 13 किलोमीटर पर आवर आया। नीचे वाले इसको देखो, ये रहा पानी, पानी का फ्लो इधर है, बोट इधर है। तो जब उसने मेंशन भी है 7 kilometre against the direction of the stream, against the direction of the stream, ठीक है, तो पानी इधर जा रहा है, बोट इधर जा रही है, तो ये क्या हुआ हमारे पास? 7 किलोमीटर अप स्ट्रीम स्पीड हो गया उसका, तो 7 किलोमीटर पर आवर उसका अप स्ट्रीम स्पीड हो गया। हमें डाउन स्ट्रीम स्पीड कितना दिया हुआ है? 13, मतलब डाउन स्ट्रीम स्पीड इनडायरेक्टली दिया हुआ था, अप स्ट्रीम स्पीड हमें इनडायरेक्टली 7 दिया हुआ है। हमसे पूछा क्या जा रहा है, what will be the speed of the boat in still water. We have to find the speed of the boat. हमें बोट का स्पीड बताना है। अगर लॉजिकली लगाया, लॉजिक लगाया जाए तो डाउन स्ट्रीम स्पीड बोले तो ये क्या होता है? X प्लस वाई होता है। वैसे तो हमारे पास इसका शॉर्टकट है, अप स्ट्रीम स्पीड क्या होता है? X माइनस वाई होता है। X क्या होता है? स्पीड ऑफ बोट, Y क्या होता है? Speed of stream. These are the two equations. ये हमारे पास इक्वेशन नंबर 1 है, ये मेरे पास इक्वेशन नंबर 2 है। अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करूंगा तो x प्लस x बन जाएगा 2x प्लस y से माइनस y उधर आ जाएगा 20। तो 2x का वैल्यू कितना आ रहा है? 20 आ रहा है, तो यहां से x का वैल्यू कितना आ जाएगा? 10 आ जाएगा।
यहां से x का वैल्यू कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। X, x को हम लोग क्या मानते हैं शुरू से, Speed ऑफ बोट। क्या उसने हमसे Speed ऑफ बोट ही पूछा है? यस, Speed ऑफ बोट ही पूछा है। तो कितना आ गया, 10 किलोमीटर पर आवर, जो कि ऑप्शन बी में है। यहां तक की बात आप लोगों को क्लियरली समझ में आ गई क्या, जरा मुझे बताओ, is it clear to everyone guys? ठीक है, आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, सो बेसिक सा क्वेश्चन था, उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a woman can row up stream at 16 kilometre per hour. A woman can row up stream at 16 kilometre per hour and down stream at 26 kilometre per hour. What is the speed of the stream? Just similar to previous question. अच्छा, इस क्वेश्चन को ना आप लोग ओरली भी निकाल सकते हो। आप बोलोगे sir down stream speed given है, अप स्ट्रीम Speed गिवन और Speed ऑफ बोट निकालना है, तो मैंने आप लोगों को बताया था, याद कर लो, मैंने बताया था भाई आप लोगों को, आप लोगों को अगर याद हो तो। अप स्ट्रीम Speed अगर मालूम है, up stream speed plus down stream speed को ऐड करो, उनका हाफ से मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाएगा, Speed ऑफ बोट आ जाएगा। तो आप लोग ये काम डायरेक्टली भी कर सकते थे क्वेश्चन नंबर 45 में। और इसी में अगर डाउन स्ट्रीम में से अप स्ट्रीम को माइनस कर देते हैं, हाफ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो Speed ऑफ स्ट्रीम आ जाता है। तो जरा 45 क्वेश्चन देखो क्या इसी पे बेस्ड था क्या, 13 प्लस 7 20 को हाफ से मल्टीप्लाई करो 10, Speed ऑफ बोट आ गया, वही आंसर था। ओरली निकाल सकते थे। इस क्वेश्चन में देखो तो अप स्ट्रीम Speed कितना है, 16 है। इस क्वेश्चन में देखो तो अप स्ट्रीम Speed कितना है, 16 है। डाउन स्ट्रीम Speed कितना है, 26 है। हमें Speed ऑफ स्ट्रीम बताना है। तो Speed ऑफ स्ट्रीम अगर आप लोगों को याद हो, जिसको हम लोग y से डिनोट करते थे, Speed ऑफ स्ट्रीम को याद है, तो y का वैल्यू कितना होता था, वन बाई टू, डायरेक्ट मैंने बताया था, down stream speed minus up stream speed कर लो। डाउन स्ट्रीम Speed कितना दिया हुआ है, 26, अप स्ट्रीम Speed कितना दिया है, 16, दस बट्टे दो कितना आएगा, पांच, पांच किलोमीटर पर आवर। Y का वैल्यू कितना आ गया, 5 किलोमीटर पर आवर, है ना। The value of y is 5 kilometre per hour which is in option A. ये तो डायरेक्ट शॉर्टकट रखने वाली बात है। और अगर भाई किसी बच्चे ने कुछ याद ही नहीं करा, ठीक है, तो उसे पता होना चाहिए अप स्ट्रीम क्या होता है, x माइनस वाई होता है। X माइनस वाई का वैल्यू 16 दिया हुआ है, x प्लस वाई का वैल्यू 26 दिया हुआ है। इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर लो, ठीक है, सॉरी सब्ट्रैक्ट करना है। आज हम इन दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट क्यों करेंगे, क्योंकि हमें क्या करना है, y का वैल्यू निकालना है। तो x में से x गया 0, प्लस y में से माइनस माइनस y तो 2y आ जाएगा, उधर हमारे पास 10 आ जाएगा और y का वैल्यू कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा। ठीक है भाई, हम ये काम भी कर सकते थे इस क्वेश्चन में। बोले तो हाँ या ना। यहां तक की स्टोरी आप लोग आई थिंक समझ में आ गई होगी, मुझे नहीं लगता कि किसी बच्चे को यहां तक कोई प्रॉब्लम होगी। ठीक है, so this was our 46th question. ये हमारे पास 46th क्वेश्चन था। Let's try one more question guys, this is our 47th question.
ये हमारे पास फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ, ये फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करो, ठीक है। Will discuss this question in next session. मैं तो अभी बैक टू बैक रिकॉर्ड्स कर रहा हूं session को, बट आपको क्या करना है, इस फोर्टी सेवेंथ session को आप लोग क्या करोगे, सॉल्व करोगे और इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। आप लोगों का काम ये है। और फिर कमेंट सेक्शन में आंसर बताने के बाद जब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो है, जस्ट इसके बाद वाला वीडियो है, उसमें भी हम लोग boat and stream के और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तब मैं इसका आपको वीडियो सॉल्यूशन मतलब पूरा एक्सप्लेन करूंगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए, see you in next session. तब तक के लिए bye bye guys, take care and do share the link of this session and also subscribe my YouTube channel MBA Pathshala. Okay, try this question और कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर चाहिए इसका, फिर मैं आपको इससे अमेजिंग शॉर्टकट बताऊंगा, ठीक है। चलिए बाय गाइस।